प्रणाम करते हुए विद्वानों को नमन करते हुए और शुरूतागन जो मेरे सेजेष्ट उनको प्रणाम करते हुए मैं अपना विशे रखना चाहरा हूँ कथा प्रसंगों के मामले में जहां हम देखते हैं तो प्रथम कथाकार जो हुए वो भगवान अपनारे हनमान जी महराज हुए जिन्नोंने मा सीता को कथा सुनाई और मा सीता की सक्ती से संपन भगवान श्री राम जी जिनके अनुग्र पैसे ही यह श्री संप्रदाय चला तो माता सीता मूल श्री संप्रदाय की संस्ता पिका है और वही संप्रदाय रामानंद संप्रदाय है इसी को रामायतन संप्रदाय भी कहते हैं और इस संप्रदाय ने जब रामानंदाचारे जी उत्पन हुए उस परिस्तिती को ये एक तरफ चंगेज खां का आक्रमन हो रहा था बहुत बीशन अत्याचारों रहे थे इंदु समाज पर दूसरी तरफ मुहमत गयासुदिन तुगलक ने अत्याचारों की पराकाष्टा कर रही थी जहां मंदिर था मंदिर तोड़ दिया जा रहा था जहां मंदिर बन रहा उसको बनने नहीं दिया जा रहा था और जो कोई कुम्ब इत्यादी स्तलों पे जाता था उस पे जजिया कर लगा दिया जा रहा था इतनी विकट परिस्तितियों में बगवान रामानंदा चारे जी का जन्म हुआ और जब बहुत कष्ट में लोग हुए तो उनके पास जाके उन्होंने विनती की कि महराज अब अती हो गई है बिलकुल इस्तिती बहुत हातों से बाहर हो गई है तो उन्होंने अपने इस तपो पर उन्होंने समझा तो उनको लगा ये सामन्य घटना नहीं है सामन्य घटना है किसी महापुरुष के कारण ये हो रहा है और सारी चर्चा करने के अभी जैसे बताए कभी इन माराज की साहिता से वहां पहुँचे और उन्होंने रामनंदा चारे जी ने बारह सड़ते परकार धर्म जरूरी है आत्म उत्थान के लिए इसलिए जो भी जिस धर्म का पालन कर रहा है उसको उस धर्म के पालन करने से रोका नहीं जाए उन्होंने ये भी कहा कि फकीर के पास यदि कोई हिंदू शरदा वस जाता है तो उस हिंदू को उसी धर्म के अनुकूल फकीर का करतब बे है सिक्षा दे ऐसा नहीं करे कि उसको धर्म परिवर्तन करवा है और इन सब बारे बातों को जब लिया गया गया सूदीन तुगलक ने उन सब को समझा और फिर खुद की मौर लगा करके स्तापित किया कि यह होना बहुत जरूरी है और इतना बड़ा परिवर्तन क केवल एक सच्चा सादक ही कर सकता है रामानंदाचारी जी सच्चे सादक थे और उनी की कृपा से हमारे धर्म की जो विक्रतियां हो रही थी वो रुग गई और धर्म वापस सनातन मार्ग पे चल पड़ा आगे बढ़ पड़ा आज परिस्तितियां बिल्कुल वेसी ही है ध धार्मिक संस्ताइं हैं वो धार्मिक संस्ताइं एक स्थिति विशेस में रुग गई है रामानंदार्शन का द्यन कहा हो रहा है नहीं हो रहा है जी बहुत पूरे बारत वर्ष में एक दो जगह हो रहा होगा तो जिस दर्शन ने बिखरते बारत को जोड़ दिया समाज में उनके 12 शिश्य थे, 12 शिश्य में 5 प्रामन थे, फिर रेदास हुए, फिर पीपा जी हुए, फिर नाबा जी हुए, और इतने पे ही नहीं रुके, सुरसरी जी और पदमावती जी, ये भी उनकी शिश्याएं हुए, तो सारे समाज को जिन्होंने एकत्रित कर दिया, उनके दर इवेश के अंदर विद्यारती को बहुत समय देना पड़ता है, लेकिन अलप समय का संध्य विद्याले खोले, जहां पे रोज दर्शन की पढ़ाई करें, एक कथा चलती रहती है, जिसमें सन्यासी थे पड़े, विद्वान थे, ज्यान का परचार प्रसार करते थे, उनके यह बहुत सारे सिश्य थे, वो सिश्यों को बड़ा ग्यान देते थे, उस ग्यान से उन सिश्यों में भी तपोबल पेदा हुआ, कालांतर में सन्यासी जी का देहा उसान हो गया, देहा उसान होने के बाद में, उनके सिश्यों ने क्या किया, बोले ग्यान का परसार करेंगे कुछ दिन ग्यान का प्रसार की है अपिर भोले सन्याव 마राज जी की मूरती लगाएंगे फिर मूरती लगाई बोले माराज जी की आर्पी उतारेंगे लगे कीरतन करेंगे और फिर कीरतन हुआ तो जगह कंपडरी है अब जमीन लाएंगे मूल उद्दे से जो ग्यान के प्रसार का था वो तो गोण हो गया और मंदिर और बड़ी भवन और बड़ी मूर्तियां बनना शुरू हो गई और समाज का धियान उस ओर चला गया ये जरूरिये संस्ताइ बनना जरूरिये विकास होना जरूरिये चीजों को रखना जरूरी है लेकिन उनके मूल ग्यान को बचा के चलना वह जरूरी है और आज वही नहीं हो रहा है आश्रमों का प्रथम करतव्य है विध्यार क्यों को इतने बड़े बड़े संत समाज यहां पे आये हुए हैं लेकिन सुनने वाला यूवक यहां नहीं है विध्यारती कितने हैं यहां पे पलित केश हो गए हमारी अवस्ता पचास पार हो गए और अब हम ग्यान अर्जन कर रहे हैं कितना ग्यान अर्जन करके कितना समाज को दे पाएंगे यहां दस साल का युवा बेठा हुआ होता बालक बेठा हुआ होता अर्जन करता तो पूरे जीवन वो समाज को ये सिक्षा देता तो मेरा तो संतों से इतना ही विनमर आग रहे है अपने अपने आश्रमों में सांधे विद्या ले चलाइए और छोटे-छोटे विद्यार्ति को पुना इस्तापित करने का प्रेत्न किया जाना चाहिए आश्रम की ओर से किया जाना चाहिए ताकि ये समाज सही दिशा को प्राप्त करे बाकी रामानन जी के बारे में कहना सुनना बड़े विद्वानों ने खूब कहा उस पे मेरे वचन कहना तो अतिश योगती योगी मैं सबको प्रणाम करके अपना आनी को विराम देता हूँ